अलग से वायर इसमें कनेक्ट नहीं है, सिर्फ एक सेल से। मैं यहाँ पर स्विच ऑफ करता हूँ, बंद हो गया, स्विच ऑन चालू हो गया। नोकिया, सैमसंग, इंटेक्स, लावा, ईटीसी जितने भी फ़ोन हैं उन सब की बैटरी पड़ी हो तो इन बैटरी को आप उपयोग करके इस झालर को ऑपरेट कर सकते हैं। फ्रेंड्स, एक नए वीडियो में आपका स्वागत है और इस वीडियो में हम लोग एक diwali का झालर बनाएंगे। ऐसा झालर जो कि बिजली के चले जाने के बाद भी काफ़ी समय तक जलता रहेगा और ख़ास बात होगा कि वो मल्टी कलर का होगा। और बिजली के चले जाने के बाद भी जलता रहेगा तो आप सोच रहे होंगे कि इन्वर्टर इन्वर्टर की ज़रूरत नहीं है फ्रेंड्स, बिना इन्वर्टर का जलेगा और आप काफ़ी कम रेट में ऐसा झालर बना सकते हैं घर पर ही। इस वीडियो को अगर आप लास्ट तक देखते हैं तो आपको काफ़ी नॉलेज मिलेगा। और लगभग diwali अभी एक सप्ताह है तो ये तो एक से डेढ़ घंटे में आपका बन जाएगा, ज़्यादा समय नहीं लगा आपका। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। क्या क्या लगेगा, कैसे बनेगा, वो सब आपको वीडियो में आगे देखने को मिलता रहेगा। तो चलिए फटाफट काम चालू करते हैं। पहले फ्रेंड्स हमें आरजीबी लाइट चाहिए, मल्टी कलर लाइट, जो कि मार्केट में आपको दो रुपये, ढाई रुपये या फिर उससे भी कम रेट में आप थोक में लेते हैं तो मिल जाएगी। तो इन्हीं लाइट्स का हम उपयोग करेंगे इसमें। तो मैं एक किन्हीं एक वायर को ले लेता हूँ, ये बड़ा वाला ही ले लेता हूँ और इसमें मैं आपको लगा करके दिखाता हूँ कैसे लगाना है। वायर के एक सिरे से हम स्टार्ट करेंगे। इसमें जो फ्रेंड्स ध्यान देने वाली बात है, जो बड़ा लेग होता है, एक सेकेंड, ये जो बड़ा लेग होता है ये वाला होता है प्लस, और ये छोटा वाला जो लेग होता है ये होता है माइनस। तो इसका ध्यान हमें रखना है। तो प्लस को रेड में और माइनस को ब्लैक में, या फिर ब्लैक या फिर ब्लू जो भी हो उसमें हमको कनेक्ट करते जाना है। तो चलिए फटाफट हम वायर्स का जो एलईडी से कनेक्शन वो करते हैं। तो हमें इसी प्रकार से एलईडी का जो कनेक्शन है वो करना है। तो ये तो लास्ट छोर था, तो हमने एलईडी के दोनों सिरों को काट करके छोटा कर लिया है, लेकिन बीच में इसको जब हम कनेक्ट करेंगे तो वो कैसे करना है वो भी आपको दिखा देता हूँ। इसकी हमें दूरी ले लेनी है, एक निश्चित दूरी। अब अपने अपने हिसाब से दूरी ले सकते हैं। मैं यहाँ पर इसकी दूरी लेता हूँ दस इंच।
दस इंच की दूरी मैं लेता हूँ। एक एलईडी से दूसरी एलईडी की जो दूरी होगी वो दस इंच की होगी मेरे वाले झालर में। अपने झालर में आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। एलईडी के संख्या पे ज़्यादा हो तो इससे भी कम कर सकते हैं। एलईडी आपके पास कम हो तो थोड़ी सी दूरी बढ़ा सकते हैं। यहाँ पर हम इसको कट भी लगा सकते हैं वायर को, तो हमें कट नहीं लगाना है क्योंकि अगर आपके पास सोल्डरिंग आयरन ना हो, हो सकता है कि जितने भी हमारे दर्शक देख रहे हैं उसमें से किन्हीं के पास सोल्डरिंग आयरन हो, सबके पास ना हो, तो इस टाइप से भी आप छोड़ सकते हैं। जैसे मैंने कनेक्शन किया है इस टाइप से भी आप इसको छोड़ सकते हैं, बिना सोल्डरिंग आयरन के भी ये काम करेगा। वायर को ठीक से इसमें फंसा देना है, लेकिन मेरे पास सोल्डरिंग आयरन है तो मैं इसमें सोल्डरिंग कर ही देता हूँ। सोल्डरिंग करने से पहले इसमें थोड़ा सा सोल्डरिंग पेस्ट अवश्य लगा लें, इससे काफ़ी आसानी होता है सोल्डरिंग करने में। बस एक या दो एलईडी को मैं दिखाऊंगा आपको, वैसे ही आपको बनाना है। उसके बाद मैं इसका फाइनल रिजल्ट दिखाऊंगा, क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा मैं बनाने वाला नहीं हूँ। और आप अगर बनाना चाहते हैं इसको तो मार्केट से जो भी सामान मैं दिखा रहा हूँ वो आपको मिल जाएगा। इस टाइप से सोल्डरिंग कर लेना है। सोल्डरिंग हो गया। ये एक वाली एलईडी है, ये दूसरी वाली एलईडी है। तो मैंने एक्सपेरिमेंट के तौर पे ऐसा ही झालर एक पहले से ही बना रखा है, तो उसको मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। लेकिन उससे पहले, वो झालर दिखाने से पहले कुछ मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, वो पहले देखिए। आपके घर में ऐसी ही ढेर सारी बैटरीज हमें लगता है कि पड़ी होंगी। अगर आपके पास नहीं होंगी तो आपके फ्रेंड सर्कल में जितने दोस्त हैं उनके पास ज़रूर फेंकी होंगी घर में। पुराने ओल्ड जो फ़ोन आते थे उनकी बैटरी जो भी हो, नोकिया, सैमसंग, इंटेक्स, लावा, ईटीसी जितने भी फ़ोन हैं उन सब की बैटरी पड़ी हो, तो इन बैटरी को आप उपयोग करके इस झालर को ऑपरेट कर सकते हैं। और मेरे पास लिथियम आयन बैटरी है, तो ये जो जितनी बैटरीज हैं उनकी वोल्टेज सेम ही होती है। देखिए 3.7 वोल्ट बारह सौ एम एच की ये बैटरी है। यहाँ पर देखिए 3.7 वोल्ट, और ये बैटरी का एम एच इसमें शो नहीं कर रहा है, हो सकता है कि इस साइड हो।
इस पे एम एच नहीं लिखा हुआ है। वैसे ही आप देखिए यहाँ पर 3.85 वोल्ट सैमसंग की बैटरी है, तो अप्रॉक्स जो वोल्टेज है वो सेम ही है, थोड़ा सा इधर उधर। 2000 एम एच की बैटरी है। अगर इस टाइप की बैटरी मिलती है तो आपका झालर और बेहतर ज़्यादा दिन तक चलेगा। यानी कि एक बार ज़्यादा दिन तक करने का मतलब है कि एक बार अगर आप इसको रिचार्ज कर लेते हैं तो आप पूरे सप्ताह इसको चला सकते हैं, इतनी कम इसमें बिजली कंज्यूम होता है। तो चलिए उस झालर को मैं दिखाता हूँ। पहले से मैंने बना रखा है और उसको बनाने के बाद बच्चों ने कहाँ उसको लगा करके यूज किया है, कैसे यूज करें, क्योंकि diwali तो अभी आने में एक सप्ताह है, तो उससे पहले मैंने एक्सपेरिमेंट के तौर पे बनाया था। मेरा पर्पस ये होता है कि मैं कुछ ऐसा बना करके दूँ जो कि कंफर्टेबल हो, कम पैसे में बने और लॉन्ग टाइम तक चले। तो इस हिसाब से मैंने उसको पहले बना करके एक्सपेरिमेंट के तौर पे देखा कि क्या ये सही है कि नहीं है। तो वो काम कर रहा है, बढ़िया काम कर रहा है, तो चलिए उसको देखते हैं और कहाँ लगा करके बच्चे यूज कर रहे हैं वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। उसके बाद मैं उसको भी इसमें कंपेयर करके दिखाता हूँ कि सेम वैसा ही मैंने बनाया है। कोई ऐसी बात नहीं कि मैं ऐसा बना रहा हूँ वो मैंने दूसरी तरह का बनाया है, वैसी कोई बात है ही नहीं। मैं आप लोगों को दिखाता हूँ और वैसा देख करके आप खुद घर पे बना लेंगे, मेरा पूरा विश्वास है। देखिए मैंने यहाँ पर इसको बनाया था और बच्चे इसको आईने के पास लगा दिए हैं। इसमें एक सेल, एक बी एम एस बैटरी को चार्ज करने के लिए एक स्विच, इसको मैं ऑन करता हूँ और देखिए ये काम कर रहा है। अभी दिन में है तो मैं ले चलता हूँ अंदर रूम में, उसको दिखाता हूँ कि कैसे ये अंधेरे में काम करेगा। तो ये वाला झालर हमारा जो हमने अभी बनाया था, दो एलईडी को मैंने लगा करके दिखाया था, और ये पहले से बनाया हुआ झालर है, दिख रहा है ना। आगे की जो वीडियो होगी उसमें मैं आप लोगों को ये पुराना वाला जो झालर है, ये पुराना वाला जो कि मैंने 2-3 साल इसको यूज किया है, अब ये डेड हो गया है, लेकिन इसको भी इसमें पुनर्जीवित करेंगे। और ऐसा झालर भी आपके पास है तो वो वीडियो देख करके आप अपने उस झालर को पुनर्जीवित कर सकते हैं, फिर से रिस्टोर कर सकते हैं और वो काफ़ी अच्छा होगा, काम के लायक हो जाएगा। तो वो वीडियो भी देखना नहीं भूलिएगा, अगली वीडियो वो होगी। तो चलिए फटाफट इसका मैं लाइट ऑफ करके टेस्ट करके दिखाता हूँ, और इसको आप बना ही लीजिए तो बेहतर होगा। इस वाले झालर से कहीं बेहतर है ये वाला झालर मेरे कहने के हिसाब से, अगर इसको आप बनाते हैं तो, क्योंकि ये वायर जो होती है काफ़ी मजबूत होती है, तो इसको आप कई सालों तक यूज करेंगे और बिना बिजली के, बिजली चली जाती है तो मात्र एक सेल पे, ये लगभग पाँच सात दिन पहले मैंने बनाया था, अभी तक रिचार्ज नहीं किया गया है और ये ऐसे ही चल रहा है। तो इस टाइप का बीएमएस आपको मिल जाएगा। आ, नहीं तो आप डायरेक्टली चार्जर का जो कनेक्शन होता है उससे भी इसको कट करके जला सकते हैं। देखिए ये जो चार्जर है इसको मैंने कट किया है, तो यहाँ से जो दो वायर्स निकलती हैं ये प्लस माइनस होती हैं और दो डेटा के लिए होती है, तो डेटा वाले को हटा देना है, प्लस माइनस को कनेक्ट कर देंगे तो भी ये हमारा झालर जो है वो ऑपरेट होने लगेगा। बिना लाइट का जला करके दिखाता हूँ, सारी लाइट्स को मैं ऑफ़ करता हूँ। ये मोबाइल की लाइट जल रही है, इसको भी मैं ऑफ़ कर रहा हूँ। देखिए अब इसको देखने के बाद आप खुद अंदाज़ा लगाइए कि ये कैसा लगेगा अगर आपके टेरेस पे, छत के पास, दरवाजे के पास, रूम में या फिर दीवार पे कहीं भी टंगा हो तो कैसा दिखाई देगा। और मात्र एक सेल से मैं लाइट ऑन करके आपको दिखाता हूँ कि मात्र एक सेल से ये काम कर रहा है। देखिए इसी सेल से मैंने कहीं भी और पावर नहीं दिया इसमें, आप यकीन मानिए। देखिए बिल्कुल अनकट वीडियो बना रहा हूँ। देखिए इसको हाथ में टांगा हुआ है, कहीं से भी ये अलग से वायर इसमें कनेक्ट नहीं है, सिर्फ एक सेल से। मैं यहाँ पर स्विच ऑफ करता हूँ, बंद हो गया, स्विच ऑन चालू हो गया। तो इस वीडियो को आप देखने के बाद हो सकता है कि थोड़ी सी नॉलेज मिली हो और बना लें ऐसा झालर तो काफ़ी बेहतर होगा। अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी हो, ये झालर अच्छा लगा हो तो कमेंट करके बताइएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिएगा। फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, यानी कि वो झालर वाली वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत और सब आप लोगों को हैप्पी diwali.